Salaar part one ceasefire जो कि एक्चुअली बेस्ड है उग्रम मूवी से, जिसके सिमिलर होने के नोट्स इसके मेकर्स कई बार डिनाई कर रहे थे, मगर आज फाइनली पता चली गया कि उग्रम मूवी से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड है। जहां बाहुबली के बाद Prabhas का चौथा कमबैक मूवी होगा, जहां थोड़ा सा वो बेटर तो नजर आते हैं अपने निहायती बुरे पुराने वेंचर्स के कंपैरिजन में, मगर ये भी एकदम एब्सोल्युटली अच्छा नहीं है। क्योंकि भाई ईमानदारी से बोलूं, Salaar Part 1 को मैं कोई बहुत अच्छी फिल्म नहीं मानता। Salaar को देखकर आपको साफ नजर आता है कि प्रशांत नील ने कई सारे मायनों में कई सारे नए क्रिएटिव चॉइसेस लिए हुए हैं एंड टू बी ऑनेस्ट सब लैंड नहीं कर पाते। मूवी अपने 2 घंटे 55 मिनट में एक एपिक एक्शन ड्रामा प्रॉमिस करती है, जहां मेजोरिटी ऑफ मूवी Prabhas के वॉयलेंट हिस्ट्री पे एज कर रही है कि भाई ये कितना खतरनाक इंसान है। खैर मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसमें मटेरियल काफी सारा है और उसको प्रेजेंट करने का तरीका भी काफी फ्लॉलेस है। नजर आता है कि उसमें बहुत मेहनत भी गई है। जहां मूवी में खानसार नाम की पूरी एक कंट्री है जिसका भाई एक हिडन प्रॉब्लमेटिक लीगल स्टेटस है इंडिया में, जिसमें से देवा एंड वर्धा बचपन से ही जिगरी दोस्त हैं। दोनों एक दूसरे के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, जो कि भाई इनका लगाव अगर आप थोड़ा और भी करीब से देखोगे तो थोड़ा सा स्केची भी फील होता है कई सारे मोमेंट्स पे कि भाई अगर कोई बंदा एक दूसरे से बोल दे कि भाई I am sexually frustrated तो I am damn sure they will suck each other's dick. खैर जोक था, माइंड मत करना। मगर भाई इन सबके साथ बचपन में क्या हुआ कि खानसार का जो बुल ट्राइब वाला राजा है उसके मरने के बाद सौरांगे ट्राइब वाले भाई लीडर को भाई गद्दी मिली थी, मगर by the law of nepotism bull tribe वाले राजा का बेटा भाई उससे बात सही नहीं गई और उसने कूदाते प्लान कर दिया, मतलब कि एक इलीगल अटेम्प्ट तख्ता पलट करने का, जहां उसे सक्सेसफुली तख्ता पलट कर भी दिया, जहां सौरांग कबीले वाले लोगों को उसने सबको मार दिया, ऑलमोस्ट ही सबको मार दिया, जिसमें से देवा की फैमिली भी इंक्लूडेड थी। मगर भाई वर्दा ने उसे बचा लिया अपनी टेरिटरी को छोड़कर, जो कि भाई आयरोनिकली वो भी बुल ट्राइब वाले लोगों से बिलोंग करता था, मगर भाई वो अपनी टीनेज की उम्र में था तो उसे बहुत ज्यादा अपनी एंसेस्ट्रल पॉलिटिक्स के बारे में इतना ज्यादा जानकारी नहीं थी। खैर बैक टू प्रेजेंट डे, कूदाते फिर से भाई वर्धा के ऊपर लागू हो जाता है खानसार के रूलर के गैर मौजूदगी में, जिसके फिर हेल्प स्वरूप वर्धा ने अपने पुराने दोस्त देवा को बुलाया, जो कि भाई कोई भी अपनी एंसेस्ट्रल पॉलिटिक्स के बारे में नहीं जान रहा था कि भाई वो दोनों पर्सनली लड़ किसके खिलाफ रहे हैं। एंड फिर पूरी पिक्चर यही एज कर रही होती है कि देवा आ गया है एंड भाई अभी उन्हें किसी भी मिलिट्री की कोई जरूरत नहीं, किसी लोगों की उन्हें कोई जरूरत नहीं, सब अकेले ही हैंडल कर लेंगे, I don't know कैसे। और इस बात को उन्होंने किसी भी बड़े एक्शन सीन से स्टैब्लिश नहीं किया है कि भाई अकेले उतनी सारी गन्स टैंक्स के साथ ये कैसे सब कुछ जीत पाएंगे। जहां भाई बीच में अपने देवा यानी कि Prabhas की वॉयलेंट हिस्ट्री की भी एक और कहानी रहती है जिसके बारे में बताया ही नहीं गया कि भाई वो खानसार से भागने के बाद और भी कैसी वॉयलेंट हिस्ट्री रख रहा है, जिसमें से मूवी काफी वॉयलेंस वॉयलेंस करती है। एंड वॉयलेंस की ही बात करें तो भाई मूवी अपने posters, trailers and promotional material में वॉयलेंस का प्रॉमिस करती है, जहां भाई वो वॉयलेंस एक्शन बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है। किसी भी एक्शन सीक्वेंस में अगर Prabhas मुश्किल से 10 कदम चल दे तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। इतना लेजी एक्शन कोरियोग्राफी है कि एट मोमेंट्स आपको बेइज्जती अंदर से फील होने लगती है कि क्या मैं यह देख के इंप्रेस होने आया था, इस चीज से मुझे इंप्रेस करोगे आप? कोई एफर्ट्स नजर नहीं आते, बस खून से इंसान भीगता चला जाता है। कैसे? आई I mean mean, क्या कर रहे हो आप? जिसमें से इसके sound design and peak moments की भाई मैं बात करना चाहूंगा कि हर मूवी का एक लम्हा होता है जहां आप उसके लोड को एक्सप्लोड होते हुए देखना चाहते हो। कैसे कैसे एग्जांपल्स यूज कर रहा हूँ। खैर, जहां भाई क्रिएटिविटी की मैं पूरी इज्जत करता हूं, जिसकी वजह से मैं ये सवाल नहीं पूछूंगा कि भाई क्या होना चाहिए था या फिर कैसा होना चाहिए था, बल्कि भाई मैं ये बताना चाहता हूं कि प्रशांत नील क्या दिखाना चाह रहे थे। जब इंटरवल से पहले उन्होंने पूरे गन जोन्स वाला जब रौला टाइट किया हुआ है कि भाई वो डिस्टिंक्ट ऑडियो चॉइस उन्होंने वहां पे जो यूज की हुई है उस लोड को ऑफ करते हुए, तो भाई वो वहां पे थोड़ी सी वियर्ड है जो कि भाई अच्छी तरीके से लैंड नहीं कर पाती, वो दिल में आग आपके नहीं जला पाती जो कि वहां पे उसको जलानी चाहिए थी, वही उसका पर्पस था वहां पे, मगर नहीं हो पाता। एंड यही चीज गन वाले वायलेंस को लेकर थ्रू आउट मूवी में कंसिस्टेंट है। जब वर्धा पे अटैक भी होता है, उसका हल्का सा कुछ मूवमेंट दिखाया जाता है, वहां भी इसी तरीके का साउंड डिजाइन यूज किया गया है गन वायलेंस को लेकर, एंड वो भी मूवमेंट उस तरीके से इंपैक्ट छोड़ के नहीं जा पाता जैसा उसे छोड़ना चाहिए था। एंड उसके ऊपर भी बात भाई यार, इतने सारे गन्स वेपन्स होने के बाद भी अगर गन्स का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है तो काफी इलॉजिकल क्रिएटिव चॉइस थी, बहुत ही गंदा लूप होल है जिसे पता नहीं प्रशांत नील ने क्यों ऐसा यूज किया। एंड उसकी भी वजह से, वो लूप होल की वजह से भी वो पीक डिलीवर करने में फेल हो जाते हैं, क्योंकि जिन मनी शॉट्स को हम एक्शन सीन से भाई एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे हुए थे वो बिल्कुल भी मेन पीक मोमेंट्स नहीं थे मूवी के। क्योंकि तुम ध्यान दोगे जो एक्चुअली में बैकग्राउंड स्कोर जहां पे जिस सीन के साथ सिंक होता है, जहां पे वो जादू दिखना शुरू होता है, वो है जब Prabhas मारकाट करने के बाद जब तलवार भाज रहे होते हैं एंड में, या फिर भाई इंटरवल से पहले एक्शन करने के बाद जब एक पैर गाड़ी पे रखकर खुद को प्रेजेंट कर रहे होते हैं, वो थे एक्चुअल में मूवी के पीक मोमेंट्स, जो कि भाई दिल से बता रहा हूं काफी ज्यादा बेइज्जती फील कराते हैं, डिसरिस्पेक्टफुल मुझे पर्सनली खुद के लिए फील होता है, क्योंकि यह मोमेंट्स इंस्टाग्राम रील के लिए ही रौला टाइट करने के लिए अच्छे हैं, मूवी को यादगार बनाने के लिए अच्छे नहीं है। सिर्फ देखो भाई, ऐसी भी कोई बात नहीं है कि मूवी में सब कुछ ही खराब है। भाई मूवी में एक बात मुझे बहुत ही अच्छी लगी, जो कि भाई मैं इसकी सबसे बेस्ट बात कंसिडर करूंगा कि 2023 की one of the best looking movies में से मैं से एक मानूंगा। भाई इंटरनेशनली कंपेयर कर रहा हूं उसे बोलकर, बहुत खूबसूरत है, बहुत कमाल का आर्ट है, हर एक फ्रेम ऐसा है कि रिलीजियस हैवीनेस फील होती है, जो कि भाई उसके ग्रिटी narrative की इज्जत करता है वो डार्क टोन, जहां मैं प्रशांत नील की प्रायोरिटी साफ नजर आती है कि बंदा अपनी वर्ल्ड बिल्डिंग, कैरेक्टर्स, उनके design, history, fashion, lore, religious backgrounds, politics, जिस तरीके से लॉ काम करता है भाई साहब, और जो कल्चर्स हैं उनके बीच में, भाई इतनी ज्यादा कीन डिटेल्स हैं इन सब के बीच में कि भाई इसी पे प्रशांत नील को अवार्ड दे देना चाहिए, क्योंकि भाई उन कैरेक्टर्स के बैकग्राउंड में जो आपको आइडेंटिटी नजर आती है वो अपने आप में ही खानसार की जो हिस्ट्री बताते हैं उस पर एक प्रॉपर वीडियो बन सकती है, इतना कल्चरली रिच है वो, जो कि मुझे काफी अच्छा लगा, काफी स्मार्ट था, कतई काबिल तारीफ है। ऐसी वर्ल्ड बिल्डिंग्स की मेहनत हमें एनिमेज में देखने को मिलती है, वो पूरा तराजू, सीज फायर, भाई जिस तरीके से वोटिंग होना, संविधान, पॉलिटिकल असैसिनेशंस, एंड जो कि भाई जैसे फ्रांस वाली मूवीज में नहीं देखने को मिलता है नेपोलियन जैसी, एंड वो काफी स्मार्ट था भाई, कसम से बहुत मस्त काम किया है प्रशांत नील ने। And I think he is one of the rarest talent जो ऐसा कर सकते हैं, जो इस तरीके से दुनिया को इमेजिन कर सकते हैं। मगर फिर भी कब तक, क्या कब तक मैं यही चीज देख पाऊंगा? एक एक्शन ड्रामा मूवी होने के नाते मैं ये बात साफ तौर से देख पा रहा हूं, मैं फील कर पा रहा हूं कि ये ड्रामा हैवी मूवी है, ये बात मैं समझ पा रहा हूं, मगर ड्रामा के नाम पे भी बस वो रौला ही टाइट कर रहे हो आप, बस एक हाइप ही कर रहे हो चीजों को। जब आप एक एक्चुअल एक्शन फुल वॉल्केनो होने की बारी आती है तो फिर हमें एक चॉप्ड सलाद एक्शन ही नजर आता है। एंड फिर जब ड्रामा की बारी भी आती है, जब आपके दिल में वो ड्रेड फील होना चाहिए ड्रामा को लेकर, तो बस एक या दो सीन्स कुछ गिनती के बचे हुए हैं, जिसमें से एक नोटिस करके मैं बोलूं तो वो जो अपनी रेड औरतों वाला एक मोमेंट था वो काफी डिस्टिंक्ट था, काफी ज्यादा स्टैंड आउट करता है, जो कि मैं वो मूवी के कुछ अच्छे मोमेंट्स में से अलग करके भाई कंसिडर भी करूंगा। मगर फिर भी अपने प्रशांत नील जैसे हैं, उन्होंने माँ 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 वाला narrative काफी बार यूज किया हुआ है, वरना बाकी सब तो बिल्डअप ही है मूवी में। और सबसे बड़ी बात, एंडिंग भी बिल्डअप पे ही छोड़ दी उन्होंने। पार्ट वन पूरा बिल्डअप ही है, जिसमें आखिर में जो Prabhas की बॉडी शॉडी दिखा के वो तलवार नहीं भाष रहा होता है, भाई वहां भी अंदर से बेइज्जती फील होती है कि क्या भाई मैं यह देख के इंप्रेस होने आया था यहाँ पे। भाई कुछ तो अच्छा एक्शन या ड्रामा लिख के दिए होते जो कि भाई याद रह जाता। इतना ज्यादा तो आपको इन सारी चीजों पर रिलाई करने की जरूरत ना पड़ती। मैं बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूं Salaar देखने के बाद, जहां कुछ चीजें मुझे बहुत फैसिनेटिंग लगी जिन्हें मैं अच्छे के कैटेगरी में रख सकता हूं, कि जैसे कि इसकी कल्चरल रिचनेस है, हिस्ट्री है, कमाल के एस्थेटिक्स है, एंड फिर इन सबको जो एक साथ जोड़ के मेटाफोर जो एक रखा रहता है वो काफी फैसिनेटिंग है, मगर बहुत ज्यादा देर तक भुलाने के लिए काफी नहीं है। और भी आपको चीजें चाहिए होती है एक मासी ड्रामा एंटरटेनर से जो आप एक्सपेक्ट करके चलते हो, जिसको मैं कुल मिला जुला कर भी मैं इस मूवी को अपनी गुड बुक्स में नहीं रख पाऊंगा। क्योंकि अगर हम Salaar मूवी को एक महंगी शादी की तरह भी देखें तो भाई ये बहुत खूबसूरत है, बहुत कमाल की है, बहुत ग्रैंड है, लेकिन जिसका कोर एसेंस है, जो उसका कोर दिल है, उसका खाना कतई बिलो एवरेज है। बहुत अच्छा इंप्रेशन आपके ऊपर छोड़ के नहीं जाता। जहां मैं इसे साफ तौर से इसके एक्शन से ज्यादा मैं इसे ड्रामा के रूप में देख पा रहा हूं, जहां वो ड्रामा भी खुद को बहुत साबित कर नहीं पाता है। खैर मुझे ओवरऑल ये मूवी अच्छी तो नहीं लगी, बाकी तुम अपने ओपिनियंस बताओ कि Salaar के साथ तुम्हारे क्या एक्सपेक्टेशंस थे और तुम्हें ये मूवी कैसी लगी। तुम अपने एक्सपीरियंसेस में कमेंट जरूर बताना। और इन सारी बातों के साथ साथ मैंने डंकी के ऊपर भी रिव्यू किया हुआ है, जिसके लिए आप मेरी वाली वीडियो जरूर चेकआउट कर लेना, तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मगर तब तक के लिए देखते रहिए PJ Explained.